स्वागत है आपका Flying Abroad में। इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि हम पिछले पाँच छः सालों से कैसे germany से India money transfer करते हैं और हमको रिसेंटली बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे हैं कि आप कैसे germany से India या फिर India से germany money transfer कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि, कि क्या बेस्ट तरीका है अपना money transfer करने का। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम thank you करना चाहते हैं वीडियो के स्पॉन्सर्स का, जो कि हैं Wise, जिनका पहले नाम था transferwise और अभी रिसेंटली उनकी रीब्रांडिंग हो गई है और अब उनका नया नाम है Wise. तो Wise एक वेबसाइट एंड ऐप है जिससे आप अपना money transfer कर सकते हैं और इस पे बहुत ही कम चार्जेस लगते हैं और आप बहुत कन्वीनियंटली अपना money transfer कर सकते हैं और बैंक के कंपैरिजन में भी ये काफ़ी स्मूथ और इजी है विथ लेस फीस। तो अगर आप फर्स्ट टाइम अपना Wise अकाउंट खोलना चाहते हैं तो हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि आप यहाँ पे हमारा लिंक यूज़ कर सकते हैं और अगर जैसे आप हमारा लिंक यूज़ करके अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको जो आपके फर्स्ट 500 यूरो का ट्रांजैक्शन होगा उस पर आपको कोई transfer फ़ी नहीं लगेगी। तो जो हमारा लिंक है वो है wise dot com slash C slash flying abroad, वो मैंने यहाँ पे लिख भी दिया है और ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो इस लिंक को यूज़ करके आप प्लीज़ अपना Wise अकाउंट ओपन करें और फर्स्ट 500 यूरोस पे फ्री transfer लें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या वेरियस रीजंस हो सकते हैं जिनकी वजह से हमको हमारे होम कंट्री पैसे transfer करने पड़े। तो यहाँ पे ऑफ कोर्स सबके अपने अपने पर्सनल रीजंस होते हैं, बट जो वेरियस जो मेन रीजंस होते हैं वो ये है कि या तो हमको हमारी फैमिली को सपोर्ट करना है, या फिर जैसे अगर आप एज ए स्टूडेंट आए थे और आपने कोई लोन लिया था तो आपको वो रीपे करना हो, या फिर जैसे अगर आपको कोई इन्वेस्टमेंट करना हो, जैसे अगर आप जॉब कर रहे हो, अभी आपके पास में अगर अच्छी इनकम हो और आपको लगता हो कि आपको India में इन्वेस्ट करना है, तो ऐसे बहुत सारे रीजंस होते हैं जिनकी वजह से हम लोग germany से India या फिर जो हमारे और नेबरिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे money transfer करते हैं। तो अब बात करते हैं कि कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे आप money transfer कर सकते हैं germany से India या फिर India से germany. तो सबसे पहले अगर ट्रेडिशनल वे की बात करें तो आप यूज़ कर सकते हैं आपके बैंक्स, बट यहाँ पे मैं ये मेंशन करना चाहूँगी कि बैंक्स में एक तो बहुत ज़्यादा फ़ीस होती है और सेकेंडली बैंक्स थोड़े से कंपैरेटिवली स्लो भी होते हैं, टाइम लगता है transfer प्रोसेस में। फिर सेकेंडली आप यूज़ कर सकते हैं कोई सर्विस प्रोवाइडर। तो यहाँ पे सर्विस प्रोवाइडर के टर्म्स में हम बात करना चाहेंगे Wise की, जो कि हम भी यूज़ कर रहे हैं पिछले पाँच छः सालों से और हमारा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है उनके साथ में। तो Wise आप यूज़ कर सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट फ्रेंडली है और काफ़ी क्विक ट्रांसफ़र्स होते हैं इसमें। तो इसकी बात हम डिटेल में फिर इस वीडियो में कर लेते हैं। तो बात की जाए Wise के बैकग्राउंड की, तो Wise फाउंड किया गया था 2010 में और फिर इसको लॉन्च किया गया था 2011 में। और अगर आप यूज़ करना चाहें तो इसको एज ए वेबसाइट यूज़ कर सकते हैं या फिर आप अपने फ़ोन में इनकी ऐप डाउनलोड करके फ़ोन में वाया ऐप भी यूज़ कर सकते हैं।
और wise को currently over 10 million customers use कर रहे हैं अक्रॉस द वर्ल्ड. और अगर मंथली ट्रांजैक्शंस की बात की जाए तो 4.5 बिलियन पाउंड से ज़्यादा के मंथली ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं कंप्लीट ओवरऑल ग्लोबली अगर देखा जाए तो। Wise को जो पॉइंट स्टैंड आउट करवाता है बाकी सर्विस प्रोवाइडर्स या बैंक के कंपैरिजन में, वो है इनकी ट्रांसपेरेंसी और लो ट्रांसफ़र फीस। तो ये हमने भी बहुत बारी एक्सपीरियंस किया है कि जब wise से हम पैसे ट्रांसफ़र करते हैं तो जो हमको ट्रांसफ़र फ़ी दिखाई जाती है वही अप्लाई होती है और एक्सचेंज रेट में भी एडिशनल कोई मार्कअप नहीं अप्लाई होता है। जबकि अगर आप देखेंगे जैसे कुछ और जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वहाँ पे आपको मे बी ट्रांसफ़र फ़ीस कम मिल जाए, बट जो एक्सचेंज रेट होती है वो फिर आपको जैसे डिफरेंट मिल रही होती है और फिर उसमें इवेंचुअली इन दी एंड आपका जो अमाउंट होता है वो कम हो जाता है। तो ये वाली चीज़ आपको wise में बिल्कुल एक्सपीरियंस करने को नहीं मिलेगी, जो कि हमें wise की काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो ये तो एक बेनिफिट हो गया, बट इसके अलावा भी wise को यूज़ करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जिनकी वजह से हम आपको wise यूज़ करने के लिए रेकमेंड कर रहे हैं। तो उसमें जैसे सबसे पहले तो ये है कि आप wise से 40 प्लस कंट्रीज़ से 80 प्लस कंट्रीज़ में अपना money transfer कर सकते हैं। और उसके अलावा जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि आपको कोई भी सरप्राइजेज़ नहीं मिलेंगे, जो प्राइस आपको दिखाई जाएगी, जो आपको एक्सचेंज रेट और ट्रांसफ़र फ़ीस आपको दिखाई जाएगी वही आपको मिलेगी। तो वहाँ पे जैसे लिखा हुआ आता है कि आपको इतना अमाउंट मिलेगा तो वही अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफ़र होएगा। तो ट्रांसपेरेंसी और लो फीस जो है उनकी वो भी एक बहुत अच्छा फैक्टर है। उसके अलावा जो एक और बहुत अच्छी बात हमको wise की लगती है वो ये है कि wise फंक्शन करता है रियल टाइम एक्सचेंज रेट पे। तो जो प्राइस आपको एक्चुअली गूगल में दिख रही होती है कि अभी जैसे अगर यूरो से आईएनआर का एग्जांपल ले लें या फिर आईएनआर से यूरो का ले लें, तो जो आपको गूगल में प्राइस दिख रही है, जो करंट रेट चल रही है, वही आपको एग्जैक्ट wise में मिलती है। तो उसका एक एग्जाम्पल भी देख लेते हैं कि अभी हम यहाँ पे कन्वर्ट करते हैं और आपको दिखा देते हैं कि क्या एक्सचेंज रेट आपको मिलती है। तो यहाँ पे आप देख लेते हैं कि गूगल पे अभी करंटली क्या रेट चल रही है। तो यहाँ पे जैसे अगर मैं लिखते हूँ यूरो टू आईएनआर, तो यहाँ पे गूगल पे अभी मुझे दिखा रहा है एक यूरो की मुझे मिलेगी 88.27 indian रुपीज़। और अब देख लेते हैं कि transferwise पे फिर हमको क्या रेट मिल रही है। तो transferwise पे अभी मैं देखूं अगर तो मुझे एक यूरो की 88.28 indian रुपीज़ मिल रही है, तो थोड़ी सी ज़्यादा ही है गूगल से। और यहाँ पे जैसे अगर हमको थाउजेंड यूरोज़ ट्रांसफ़र करने हो तो यहाँ पे मुझे मिल जाएंगे 87.796 INR, जिसमें मेरी अराउंड पाँच यूरो ट्रांसफ़र फ़ी हो जाएगी। और फिर wise के साथ में अगर जैसे आपको बल्क अमाउंट ट्रांसफ़र करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे मान लो अगर आपको एक साथ में पाँच हज़ार या दस हज़ार यूरो भेजने हैं तो वो आप भेज सकते हैं। तो अनदर एडवांटेज जो है wise को यूज़ करने का वो है कि wise में आपको जैसे मल्टी करेंसी अकाउंट में मिल जाएगा। तो ये जो मल्टी करेंसी अकाउंट आपको मिलेगा इसमें आपको नाइन इंटरनेशनल करेंसीज़ का अकाउंट मिलेगा, जैसे यूरो, यूएस डॉलर या फिर जैसे ब्रिटेन पाउंड। तो इसमें जैसे अगर आप जैसे अपना अमाउंट फॉर फ्री रिसीव कर सकते हैं इन नाइन करेंसीज में। तो इनिशियली जब आप अपने जैसे होम कंट्री से ओवरसीज़ मूव करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल हो सकती है बैंक अकाउंट खोलने के लिए, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है और काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए होते हैं। बट wise के साथ में ये बेनिफिट है कि आप इसको कम्प्लीटली ऑनलाइन खोल सकते हैं, वो भी कुछ ही मिनट्स में। तो जैसे जब आप मान लो फॉर एग्जांपल germany आते हो india से, तो आपको शुरू में बैंक अकाउंट तो आपके पास में होगा नहीं, तो आपको जैसे ट्रांसपोर्ट टिकट लेनी है, सुपरमार्केट से अगर आपको कुछ सामान खरीदना है, या फिर जैसे फॉर एग्जांपल आपको अपने घर का रेंट देना है, तो उस टाइम पे जैसे अगर आपके पास में बैंक अकाउंट नहीं होगा तो ये सारे ट्रांजेक्शन्स करने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो वहाँ पे wise काफ़ी यूज़फुल रहेगा कि आपने चुटकियों में अपना अकाउंट खोल लिया और फिर जैसे इन सारी जगहों पे आप अपने ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। और उसके साथ में जैसे बाद में जब आप यहाँ रहने लग जाते हो तो आपको अपना यूरो अकाउंट मिल जाता है, जिससे फिर आप जैसे india ट्रांसफ़र करने हैं पैसे तो वो कर सकते हो, या फिर जैसे यहाँ पे अगर लोकल्स जैसे पेमेंट करते हैं तो वो भी आप wise के कार्ड के थ्रू या wise के अकाउंट के थ्रू पेमेंट्स कर सकते हैं। और जो भी ये लो ट्रांसफ़र फ़ीस या फिर ट्रांजैक्शन फ़ीस है उनके बेनिफिट तो आपको मिलेंगे ही। तो जो अनदर एडवांटेज है wise को यूज़ करने का वो है कि जैसे ये जो मल्टी करेंसी अकाउंट आपको मिलता है उसके साथ में आपको मल्टी करेंसी डेबिट कार्ड भी मिल जाता है, तो उसको जहाँ पे भी वीज़ा या मास्टर कार्ड एक्सेप्ट होता है वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है जैसे अगर आपको इंटरनेशनल ट्रैवल करना होता है। जैसे अगर हम हमारा भी एग्जांपल दें या फिर जैसे अगर आप जब germany आ जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे नियर बाई कंट्रीज़ हैं यूरोप में जहाँ पे जैसे डिफरेंट करेंसीज़ है, तो वहाँ पे जब आप ट्रैवल करेंगे, जैसे हमने भी कुछ टाइम पहले पराग ट्रैवल किया था, फिर जैसे अगर हम स्विट्ज़रलैंड ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पे जैसे हमको कोई भी ट्रांजैक्शन करना होता है, जैसे पार्किंग के लिए देना है या फिर जैसे खाने के लिए देना है या फिर जैसे कहीं पे अगर कैश भी चाहिए तो हम वहीं पे जैसे एटीएम से विड्रॉ कर सकते हैं। सर्टेन अमाउंट तक आप इसमें free of cost amount withdraw कर सकते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है। और इसको जैसे हमने और भी बहुत सारी कंट्रीज़ में यूज़ किया है, जैसे सिंगापुर में, इंडोनेशिया में या फिर यूरोप के कुछ और कंट्रीज़। तो यहाँ पे जैसे आपको ये स्ट्रेस नहीं रहेगा कि आपको जैसे ट्रांसफ़र करना है या फिर रेट अच्छी नहीं मिल रही है, क्योंकि जैसे अगर आप कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे रियल टाइम ही ये खुद से आपको बेस्ट एक्सचेंज रेट दे के आपका बहुत ही ट्रांसफ़र स्मूथ हो जाएगा अमाउंट का। और फिर जैसे अगर आपको सडनली कहीं जाना है तो ये भी स्ट्रेस नहीं रहेगा कि पैसे आपको जैसे विड्रॉ करने हैं या फिर कैश कैरी करना पड़ेगा साथ में, क्योंकि आप जैसे अपने ट्रैवल में इस कार्ड को यूज़ करके और अपने सारे ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। और wise आपको ऑप्शन देता है अपना डिजिटल कार्ड लेने का भी, तो जैसे ही आपका अकाउंट खुल जाता है वैसे ही आप अपना डिजिटल कार्ड क्रिएट कर सकते हैं और वहीं से उसको यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। और बाकी जैसे आप रिक्वेस्ट करेंगे तो कुछ दिन में आपका फिजिकल कार्ड भी शिप होके आपके पास आ जाएगा। और ये फिजिकल कार्ड आपको मिलेगा अगर आप जैसे यूके, यूएस, यूरोप या फिर Japan, Australia, Singapore, New Zealand इन कंट्रीज़ के रेजिडेंट हैं तो। तो अब यहाँ पे अपन देख लेते हैं कि wise का जो अकाउंट है उसको सेटअप आप कैसे कर सकते हैं और कैसे फिर उसको यूज़ कर सकते हैं।
तो अब देख लेते हैं कि आपको अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। तो उसमें आप जैसे साइन अप पे करके और अपना ईमेल एड्रेस आप बना लेंगे और उसके बाद में आप अपना जैसे पासवर्ड वगैरह लगा के फिर कंट्री सिलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे germany आपने कर लिया, फिर आपको साइन अप कर लेना है और फिर ये आपका डैशबोर्ड आपको मिल जाएगा जहाँ से आप send money पे जाके और ट्रांसफ़र इनिशिएट कर सकते हैं। तो जैसे यूरो सिलेक्ट कर लिया, फिर कौन सा टाइप का आपको ट्रांसफ़र करना है वो सिलेक्ट करके आप अपनी करेंसी सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको दिखा देगा कि कितना अमाउंट ट्रांसफ़र होगा, कौन सी डेट पे होगा और फिर आप कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद में आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स भरनी है, जैसे आपको जहाँ पे पैसे भेजने हैं, तो जैसे आपको खुद को भेजना है तो आप अपनी बैंक डिटेल्स डालेंगे यहाँ पे। उसके बाद में जैसे आप रिसिपेंट ऐड करेंगे तो कहाँ आपको पैसे भेजने हैं, उसमें आप जैसे within Europe, outside Europe, for example India में अगर आपको भेजने हैं तो आपको अपने indian बैंक के डिटेल्स आपको यहाँ पे डाल देने हैं। और उसके बाद में ये ऐसे आपका डैशबोर्ड होता है और उसके बाद में यहाँ पे आप जैसे अपनी अकाउंट की डिटेल्स देख सकते हैं। और फिर जैसे अगर आप, जैसे हमने बताया मल्टी करेंसी अकाउंट है तो और अगर आपको करेंसीज लोड करनी है वो आप कर सकते हैं। जैसे indian करेंसी आपको लोड करनी है, फिर स्विस फ्रैंक्स आपको लोड करने हैं, ऐसे आप वेरियस करेंसीज लोड कर सकते हैं। और फिर जैसे यूरो से आपको कहीं पे भी अगर ट्रैवल करना हो तो आप ऐड करके कन्वर्ट कर सकते हैं, जिस भी करेंसी में आपको कन्वर्ट करना है कन्वर्ट करके आप ईजीली उसको यूज़ कर सकते हैं।
तो ये तो हो गया हमारा अकाउंट सेटअप। अब बात कर लेते हैं कि पैसे ट्रांसफ़र करने कैसे हैं और पैसे ट्रांसफ़र होने के बाद में टाइम कितना लगता है। तो जैसे अगर हम हमारे एक्सपीरियंस से बताएं तो यूजुअली बहुत बारी तो अमाउंट जो है वो इंस्टेंट ट्रांसफ़र हो जाता है कि यहाँ से गया और वहाँ से बैंक अकाउंट में पहुँच जाता है, या फिर जैसे वन डे के अंदर तो हो ही जाता है। बस बहुत बारी जैसे कोई एक्सेप्शनल अगर केस होता है तो ये होता है कि हाँ नेक्स्ट डे तक अमाउंट जा रही होती है, बट इतने टाइम में यूजुअली अमाउंट चली जाती है। और फिर जैसे अगर आप बात करें कि पैसे ट्रांसफ़र कैसे करने हैं तो उसका भी प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। जैसे आपने अपना अकाउंट सेटअप कर लिया तो उसके बाद में आपकी सारी डिटेल्स आपके जैसे वेबसाइट से या ऐप से आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें रहती है, तो आपको जैसे वहाँ पे जाके सिर्फ अपना अमाउंट एंटर करना है जितने भी आपको यूरोज़ ट्रांसफ़र करने हैं। उसके बाद में जैसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको फास्ट ट्रांसफ़र सिलेक्ट करना है या लो कॉस्ट ट्रांसफ़र सिलेक्ट करना है, तो उसमें जो भी आपकी ट्रांसफ़र फ़ीस आपको देनी है वो आपने सिलेक्ट कर ली और फिर आपको बस वो नीचे दिखा देता है कि ये अमाउंट आपके बैंक में जाएगा। फिर आप कंटिन्यू करते हो और उसके बाद में बस आपको अपना रिसिपेंट जो आपने ऑलरेडी बैंक की डिटेल्स या फिर जो भी डिटेल्स आपने डाली हैं वो आपने सिलेक्ट कर ली कि मुझे इस अकाउंट में पैसे भेजने हैं। फिर उसके बाद में आपको अपना पेमेंट मेथड सिलेक्ट करना है कि आपको जैसे डेबिट कार्ड से पे करना है, क्रेडिट कार्ड से पे करना है, डायरेक्टली बैंक से करना है या फिर जो कुछ और ऑप्शंस हैं सर्विस प्रोवाइडर्स के वहाँ से करना है।
तो वंस आपने जैसे वो सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद में बस आपको send money पे क्लिक कर देना है और वो आपका अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाता है। उसके बाद में आपको कुछ भी नहीं करना होता, wise सब कुछ अपनी तरफ से मैनेज कर लेता है और फिर बहुत ही क्विकली आपके अकाउंट में पैसे पहुंच जाते हैं। ये तो बात हो गई कि जैसे आप germany से india पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं उनकी न्यूली लॉन्च्ड फीचर की, जो कि है कि आप india से germany भी पैसे भेज सकते हैं। तो जैसे हम भी काफ़ी टाइम से यहाँ पे रह रहे हैं और हम भी इस चीज़ के साथ में स्ट्रगल करते हैं कि germany से india तो पैसा भेज देंगे, बट फिर india से जब germany वापस पैसे लाने की बात होती है तो वहाँ पे दो थॉट दिए जाते हैं कि वो कैसे करेंगे। और जैसे हमने बहुत सारे सोशल मीडिया ग्रुप्स भी ज्वाइन कर रखे हैं तो वहाँ पे भी हम बहुत सारे डिस्कशंस होते हुए देखते हैं कि वहाँ पे लोग पूछ रहे होते हैं कि india से germany पैसे कैसे लाएं, और वहाँ पे बहुत सारे लोग रिकमेंड कर रहे होते हैं कि transferwise यूज़ कीजिए, लेकिन फिर डिस्कशंस में आता है कि अच्छा transferwise तो आप सिर्फ germany से india ही पैसे भेजने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और रिसेंटली हमको बहुत सारे जैसे जो स्टूडेंट्स हैं जो germany आना चाहते हैं स्टडी करने के लिए, उन्होंने भी हमें पूछा कि जैसे अगर उनको india से germany पैसे भेजने हैं तो वो कैसे भेजें। तो उसके लिए I think अब आ गया है वन स्टॉप सोल्यूशन wise, जिसमें आप india से भी germany अब पैसे भेज सकते हैं, वो भी काफ़ी सिंपल रहेगा। और उसमें जैसे india से आप 46 प्लस कंट्रीज़ में भी पैसे भेज सकते हैं, सिर्फ germany ही नहीं और भी बहुत सारी कंट्रीज़। बस जो ओनली रिक्वायरमेंट है आपको india से पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए वो है कि मिनिमम तो अमाउंट 20,000 होना चाहिए आईएनआर, और आप india के टैक्स रेजिडेंट होने चाहिए। अगर ये दो रिक्वायरमेंट आप फुलफिल कर सकते हैं तो फिर आप india से इजीली wise को यूज़ करके इंटरनेशनली अपना money transfer कर सकते हैं। तो ये जो 20,000 I N R rupees की जो लिमिट है वो आपको सिर्फ तब अप्लाई होती है जब आप india से germany पैसे भेजना चाहते हैं। germany से india अगर आपको पैसे भेजने हैं तो वहाँ पे कोई भी मिनिमम अमाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो india से जब आप ये पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो जैसे मान लो अगर आप पचास हज़ार I N R या फिर उससे ज़्यादा की अमाउंट जब आप ट्रांसफ़र करेंगे तो ये आपको बैंक से टू टाइम्स चीपर पड़ेगा अगर आप wise को यूज़ करके करेंगे। तो I think ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा सारे स्टूडेंट्स के लिए जो यहाँ पे स्टडी अब्रॉड मतलब germany आना चाहते हैं पढ़ाई करने के लिए, उनके लिए। और सेकेंडली जैसे अगर आप यहाँ पे आ भी गए और अगर आपको जैसे अपनी फैमिली से पैसे मंगवाने हैं तो उनके लिए भी अब I think काफ़ी ईजी हो जाएगा आपको पैसे भेज पाना। तो जैसे कि हमने हमारे और भी बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि germany में बहुत ज़्यादा पेपर वर्क है, लेकिन जैसे अगर आप अपना अकाउंट wise के साथ में ओपन करते हैं तो ये कम्प्लीटली ऑनलाइन हो जाएगा और जो भी पेपर वर्क या जो भी हैसल रहता है उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे हमने और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको बताए, हम खुद wise पिछले पाँच छः साल से यूज़ कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा हम यूज़ करते हैं इसको, तो इसीलिए हम आपको रेकमेंड कर रहे हैं क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस इसके साथ में काफ़ी अच्छा है। तो आप भी जैसे अगर अपना अकाउंट फर्स्ट टाइम ओपन करना चाहते हैं wise के साथ में, तो जैसे मैंने वीडियो के शुरू में भी बताया, फिर से मैं आपको बताऊँगी कि आप हमारा लिंक यूज़ कर सकते हैं। उससे आपको फर्स्ट 500 यूरोज़ का जो आपका ट्रांसफ़र होएगा वो आपको without any transfer fee cost के हो जाएगा। तो आप हमारा लिंक यूज़ कर सकते हैं। हमारा लिंक है wise dot com slash C slash flying abroad. ये लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लगाया है और भी बहुत सारी डिटेल्स जो wise से रिलेटेड है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चेक कर सकते हैं। और ये लिंक आपको वीडियो के पिन कमेंट में भी मिल जाएगा और मैंने यहाँ पे भी लिख दिया है। तो आप अगर अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो हमारा लिंक प्लीज़ यूज़ कीजिएगा। और I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं मिलूंगी मेरे आगे के वीडियोस में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.